तो दोस्तों, हाल ही में एनआईए द्वारा चार्जशीट में lawrence bishnoi की तुलना 90 के दशक के Underworldddon dawoodibrahim से की गई है, क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा कि 90 के दशक में dawood ibrahim का कितना नाम था। dawood ibrahim ने मुंबई अंडरवर्ल्ड पर भी राज किया है और उसके पास भी उस वक्त अनेकों शूटर्स मौजूद थे। और बताया जाता है कि आज भी dawood ibrahim विदेश से बैठकर अपनी गैंग को ऑपरेट कर रहा है और गैंग का संचालन कर रहा है। और dawood ibrahim से कहीं ना कहीं lawrence bishnoi का भी लिंक है, क्योंकि हाल ही में पिछले दिनों बताया गया था कि lawrence bishnoi का भाई अनमोल बिश्नोई खुद dawood ibrahim से सर्बिया में मिला था।